सुब, दिन की शुरुवात बहुत इंपोर्टेंट है, आजकल शिकायत करने के लिए बहुत कुछ है, क्योंकि एक तो परिस्थिती मुश्किल है, उपर से हम सब के पास आसपास उसके राइट आंसर्स नहीं है, उपर से नियम भी बदलते रहते हैं हर रोज, तो शिकायत करन के लिए बहुत कुछ है, भगवान से भी शिकायत कर देते हैं आजकल, जीवन से भी हम शिकायत करते हैं, लेकिन शिकायत करने से हमारे ये जो बैटरी है, ये डाउन होती जाएगे, ये डाउन होती जाएगे, और अगर ये डाउन होती गई, इसका असर हमारे शरीर पर अपने मन को एक अलग भाषा सिखाते हैं, शुक्रिया, ग्राटिट्यूड, इंस्टिड अपने परिवार से इतने दिन से मिले नहीं, इस समय हमें कहना चाहिए, मैं सेफ हो, मेरा परिवार सेफ है, कितना शुक्रिया करें, मिले नहीं उससे क्या होता है, हम सेफ हैं, वो सेफ हैं, आपके बच्चे सेफ हैं, कितना शुक्रिया करें भगवान को उसके लिए, अगर मन को शुक्रिया करना सिखा देंगे न, तो वो शिकायत नहीं करेगा, वो उदास नहीं होगा, वो उसी सीड को एक अलग नजरीय से देखेगा, तो सुबह की दिन की शुरुवात, शुक्रिया करते हैं, सबसे first thought, परमात्मा का शुक्रिया, second thought, अपने तन और मन का शुक्रिया, mind and body healthy है, कितना शुक्रिया, family का शुक्रिया, आपके साथ जो सेवा करते हैं hospital में, उनका शुक्रिया, प्रकृती का शुक्रिया, there is so much to be grateful for, अगर हम सुबह सुबह शुक्रिया करते हैं, तो सारा दिन में शिकायत करने का money नहीं करेगा, क्योंकि मन की भाषा change हो जाएगे, तो सुबह सुबह शुक्रिया करते हैं, फिर उसके बाद हम अपने श्रेष्ट संकल्पों की भाषा शुरू करते हैं, which means a vocabulary of high energy words, affirmations, positive, pure, pure, powerful affirmations, high energy words, 10 thoughts लेते हैं, आप फर कोई भी thought लीजेगा, उसमें add कीजेगा, लेकिन आज हम basic 10 thoughts लेते हैं, और वो 10 thoughts को हम अगले 10 days के लिए एक homework की तरहे repeat करते हैं, कई बार, और वो वो thoughts होंगी, जो हम बनना चाहते हैं, एक equation याद रखियेगा हमेशा, संकल्प से सिधी, जो हम सोचेंगे, वो सिध्ध हो जाएगा, thoughts manifest, thoughts become a reality, life is a manifestation of our thoughts, जो हम सोचेंगे, वो सिध्ध हो जाएगा, इस समय सिरफ एक ही चीज़ करने हैं, सोचना सही है, अगर हमने सोचा सही, destiny अपने आप सही हो जाएगी, तो 10 thoughts, 10 thoughts in the morning हम स्टार्ट करते हैं, first thought, पहली सोच, I am a powerful being, मैं शक्ति शाली हूँ, सुबह की first thought, second thought, I am a peaceful being, मैं शान्त हूँ, अब ये दो thoughts क्यों करनी हैं, पहली thought, I am a powerful being, powerful being means मेरी स्थिती उपर है, परिस्थिती मुझे पर हावी नहीं हो सकती, लोगों का व्यवाहार मुझे पर हावी नहीं हो सकता, कोई कुछ भी कहे, कुछ भी करे, मैं डिस्टर्ब नहीं होती, क्योंकि I am a powerful being, लोगों की energies मुझे छोग नहीं सकती, I am a powerful being, जूसरा, I am a peaceful being, मैं शान्त हूँ, मतलब सारा दिन में, नो गुसा, नो इरिटेशन, किसी से चिड़ कर बात करना, इस समय तो बिलकुल नहीं कर सकते, क्योंकि अगर इस समय ऐसा किया, ये बैटरी भी डाउन होगी, और दूसरा है, जिसको हम डांट देंगे, या चिड़ के बात कर लेंगे, वो भी तो पता नहीं न, कौन सी मनुस्थिती से गुजर रहा है, इस समय हमारे आसपास के मन दुखी है, उनको डांटना ही तो अच्छा कर्मा नहीं होगा, गल्तियां हो सकती है, हम डिसिप्लिन भी करेंगे, लेकिन डांट नहीं सकते इस ताइम, वैसे तो कभी भी नहीं डांटना चाहि क्योंकि सामने वाले के अंदर डांट खाने की इस समय शक्ती कम है, पावर तो टॉलरेट लोगों की घटे होई है, इस समय सेम बात को कहना है, बट विद असर्टिफ डिसिप्लिन, विद लॉट अगर अगर एंट इरिटेशन, तो फिर्स थोट, आइम अपावर्फुल बि थर्ड थोट, हमारी तीसरा संकल्प, I am a fearless being, मैं निर्भाई हू, मैं निडर हू, आप हैं निर्भाई, इसलिए तो रोज ऑस्पितल जाते हैं, लेकिन हमें ये थोट इसलिए करनी हैं, ताकि हमारे आसपस के लोगों का डर हम पर कभी भी हावी नहों चाहें, सिरफ आजने एक माइना और, दो माइना और, अभी तो जब लोग बाहर निकलेंगे, अभी तो घर में हैं तो भी डर लग रहा है, जब बाहर निकलेंगे, तो थोड़ा सा अलग होगा अभी, लोग एक दूसरे से देख कर डरेंगे, काम करने की वज़ाए कितनी दूर खड़े होना है, हो सारा दिन सोचेंगे, lot of things are going to change in the mind, तो डर थोड़ा सा बढ़ेगा समाज में, जब तक लोगों को इसको handle करने की आदत ना पड़ चाहे, आपको आदत पड़ गई है, लेकिन जिन्होंने अभी घर से बाहर निकलना है न, उनको तो थोड़े दिन लगेंगे इसकी practice करने में, तो इसलिए हमारे आसपास का डर हम पर हावी नहीं हो, तो हमें रोज ये thought create करनी है, I am fearless, मैं निर्भाई हू, मैं निडर हू, three thoughts, fourth thought, हमारा चौथा संकल्ब, मेरा शरीर निरोगी है, स्वस्थ है और हमेशा रहे गा, my body is perfect and healthy and will always be, हम ये thought क्यों create कर रहे हैं, ताके कहीं भी, गल्ती से भी, अगर ये सोच आ जाए, मुझे अगर हो गया तो, ये thought हमें स्वपन में भी नियानी चाहिए, this should not be a thought even in our dreams, ये सोच यहां होनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि ये सोच हमारे मन के लिए और ये सोच हमारे शरीर के लिए हानिकारत है, it's not safe for our mind and body to keep this thought here, what if this happens to me, तो हमें उस thought को हटाना है, तो उस thought को हटाने के लिए हमें एक तौर thought उपर डालने होगी, तो वो thought कौन सी होगी, my body is perfect and healthy and will always be, मेरा शरीर स्वस्त है और हमेशा रहेगा, fifth thought, पांचवा संकल्प, बहुत important है, जितना important mask लगाना है न, उतना ही important ये वाला thought है, पर मात्मा की शक्तियां, मेरे चारो तरफ, एक energy circle है, ये मेरा सुरक्षा कवच है, जैसे ये मेरा protection है न, वैसे ये मेरा protection है, ये मेरा protection है, ये मेरा protection है, God's power and blessings is a circle of white light around me, I am protected, I am protected by God's energy, sixth thought, nothing can enter into this circle, इस सुरक्षा कवच के अंदर कुछ भी नहीं आ सकता, and कुछ भी मतलब किसी की सोच भी नहीं, किसी का व्यवाहार भी नहीं, किसी की कोई गलत बुरी बोली हुई भी बात भी नहीं, कुछ भी नहीं गुसेगा, आपको बुरा नहीं लगेगा लोगों का व्यवाहार, because आपने अपने चारो तरफ एक सुरक्षा कवच बनाया है, I am powerful, I am peaceful, I am fearless, my body is healthy, fifth thought, I am protected by God's power and blessings, sixth thought, छटा संकल्प, वो सेम परमात्मा की शक्तियों का सर्कल, अपने परिवार की अराउंट रोखेजिये, यहां पर ये थोट भी नहीं आने चाहिए, अगर मेरे परिवार को हो गया तो, संकल्प से सिध्धी, हम सिरफ वो सोचेंगे, जो हम चाहते हैं के हो, हम वो नहीं सोचेंगे, नहीं बोलेंगे, जो हम चाहते नहीं के हो, we will only think that what we want reality to be, don't think or speak that what you don't want should happen, तो परमात्मा की शक्तियों का कवच परिवार के चारो तरफ, my family is safe, मेरा परिवार सुरक्षित है, next thought, seventh, परमात्मा की शक्तियों, परमात्मा की दुआएं, मेरे hospital के चारो तरफ, visualize किजिए सुब, आपका hospital and परमात्मा का एक wide energy circle चारो तरफ, हर एक सुरक्षित है, everyone is safe, फिर परमात्मा की शक्तियों का circle, पूरी सुरक्षित के चारो तरफ, look at the planet like this, and encircle it with God's power and blessings, ये सुरक्षित, मेरी दुनिया, safe है, इस सम्में सब लोग बोल रहे हैं, दुनिया, तो हमें वो सब नहीं बोलना, हम कहेंगे दुनिया मेरी safe है, वो चीज चो आई हुई थी, स्रिष्टिक पर, सब लोग बड़ी predictions कर रहे हैं, कि ये कितना time और रहने वाली है, कब इसका हमें इलाज मिलेगा, कब हमें इसका vaccine मिलेगा, कोई छे महीना कह रहा है, कोई एक साल कह रहा है, कितने दिन में वो vaccine बन जाएगा, लेकिन हम statistics calculate करते हैं, ये logical statistics होते हैं, based on today's condition, लेकिन अगर vibration उपर हो गए, अगर लोगों के मन powerful हो गए, अगर सबने pray, meditate और दुआ करनी शुरू कर दी, statistics चेंज हो जाएगे, miracles create होंगे, miracles कभी-कभी नहीं, अब हम सबने मिलकर miracle create करना है, तो वो वाले statistics सोचने और बोलने की बज़ाए, आप कहना शुरू करिये, वो चीज जो आई थी, वो चली गए, चली गए never to come again, जिनका role है न वो statistics का, वो अपना role करेंगे, हमारा role तो नहीं है वो statistics कितना, हमारा role है मन की स्थिती से वो statistics को खतम करना, आप सबने experience किया होगा, अगर आप किसी के साथ बैठे हैं न घर में, या कमरे में, या hospital में, अगर आप मन में सिरफ उनसे परेशान हो रहे हो, और आप सिरफ एक thought करें, उठ जाए न अब जाए, किती देर से बैठे हुए, आप बोलेंगे नहीं कुछ भी उनको, आप सिरफ मन में thought create करना, कि उठ जाओ, उठ जाओ, भी मैं बोर हो गए, आपके साथ बैठ कर अभी चलो, आप जाओ, पांच मिनिट के अंदर, वो व्यक्ति उठ कर जाने लगेगा, आप उसको बुलेंगे, आप क्यों जा रहे हैं, बैठे न, किये गा नहीं, बस मुझे कोई काम यादा गया, मुझे जाना है, क्यों गया वो, यहां से, vibrations, आप चले जाओ, अगर हम कहते न, मन में, यह तो अभी और आदा घंटा बैठेगा, अब आया है, तो इतनी जल्दी थोड़ी जाएगा, यह तो कम से कम और एक घंटा बैठ कर ही जाएगा, तो वो एक घंटे से जादा बैठ कर जाएगे, तो उस चीज के लिए, और अपनी affirmation में उसका नाम नहीं लेते हम, हम कहेंगे वो चीज जो आई थी, वो चली गई है, हमेशा के लिए, never ever to come again, and हमारा last संकर्ब, affirmation, मैं पर्मात्मा का फरिष्टा हू, I am God's angel, भगवान ने मुझे चुना है, सब को सुख देने के लिए, भगवान ने मुझे चुना है, सब को सुख देने के लिए, God uses me to give happiness and health to all, पर्मात्मा मुझे यूज करके, हरेक को सपून और सेहत देता है, 10 thoughts, I am powerful, I am peaceful, my body is healthy, sorry, I am fearless, my body is healthy, God's powers around me, circle of protection, nothing can enter into this circle, God's power and blessings around my family, they are safe, God's power and blessings around my hospital, and God's power and blessings around the world, वो चीज जो आई थी, चली गई है, फिर कभी ना आने के लिए, and 10th thought, मैं पर्मात्मा का फरिष्टा हू, I am God's angel, and God uses me to give happiness and health to all, 10th thoughts, बोलने के लिए, mind में, सिरफ 10 seconds लगते हैं, उससे दादर time नहीं लगता है, तो सुबह उठकर, यह 10th thoughts बोल लेजे आप, और उसको feel भी कीजे, उसको visualize कीजे, सुबह 15-10 minute दीजे अपने आपको, यह 10th thoughts को बोल लिए, और इसको feel कीजे, फिर पर्मात्मा से बात कीजे, it's time to have a personal conversation with God, भगवान से बात कीजे, उसको सब कुछ बताईए, कि आपके hospital में क्या-क्या चल रहा है, और उसको अपने सारे patients के बारे में भी बताईएगा, और उसको कहिएगा, I surrender to you, मुझे use करना आज, कि हरे एक के साथ जो सही है, मेरे थुरू सिरफ सही करम होना चाहिए, so meditation first thing in the morning, फिर आप जब hospital जा रहे होंगे, क्या आ रहे होंगे, दोनो time को आप use कीजिए, 10-15 मिनिक तो लगेगा hospital पहुँचने में, उतनी देर में spiritual study, क्योंकि शायद अभी जादा time ना हो आपके पास, तो travel time को use कर लेते हैं, कि उस समय पर आप आध्यात्मिक study, which means परमात्मा का दिया हुआ ज्यान, सुनेंगे, पढ़ेंगे या देखेंगे, अंदर क्या जाएगा सुबर सुबर, purity, divinity, power, वो सब भरेगा, दुनिया में क्या चल रहा है, वो नहीं भरेंगे, और भगवान क्या सिखा रहा है, वो सुबर सुबर भर देंगे, तो जो अंदर जाएगा, वो सोच बनेगी, जो सोच बनेगी, वो सिद्ध हो जाएगा, तो ये हमारी सुबर की दिन की शुरुवात है, ग्राटिट्यूट, शुक्रिया, फिर हमारे अफ़र्मेशन्स, मेडिटेशन, और फिर थोड़ी देव स्प्रिक्छ्वल स्टैडी, फिर सारा दिन में, हर एक घंठे के बाद, हम दस सेकिंड के लिए रुकेंगे, और मुश्किल नहीं है, दस सेकिंड निकालना, आपके लिए तो बिलकुल मुश्किल नहीं है, आपको सब याद रहता है, हर एक को कितने बज़े दवाई देनी है, हर एक का बलड प्रेशर कितने बज़े चेक करना है, बस उतना ही, अपनी नर्सिंग करनी है न थोड़े दिल, तो मुझे हर एक घंटे के बाद दस सेकिंड के लिए रुखना है, और दस सेकिंड रुख कर, मुझे वो दस थौट्स रिपीट करनी है, क्यों रिपीट करनी है, ताके वो मेरे मन की स्थिती बन जाए, और दूसरी thoughts खतम हो जाएं, तो हर एक घंटे के बाद, रात को सोने से पहले, तस मिनट सोने से पहले, फिर से spiritual study, बहुत important है, कि रात को सोने से पहले अंदर क्या जाता है, जब रात को सोने से पहले high energy words अंदर जाएंगे न, तो वो 5-6 घंटे जब आप सोएंगे, यहां की स् और शरीर को पांचने वाली vibrations, यही फ्योर, पावर्फुल और डिवाइन होंगी, रात को सोने से पहले कोई problem के बारे में सोचना, किसी के साथ कोई argument, यह सब कभी भी भी नहीं होना चाहिए, सोने से पहले, सोने से पहले यह मन को बेलकुल slow down कर देना चाहिए, तब जब हम स सोते हैं, तो सिर्फ शरीर नहीं सोता, मन को भी सोना है, and for the mind to sleep, the mind has to slow down before sleeping, तो सोने से 10-15 मिने पहले, आप फिर से कुछ study करें spirituality, and फिर last thoughts before going to sleep, फिर से वो 10 thoughts, तो सुब हो गया, हर एक घंटे के बाद हो गया, और रात को सोने से पहले, और लास्ट एक चीज़, खाना खान के time, इस समय हम सब vegetarian ही खाना खा रहे होंगे, doctors ही हमें बताते हैं, कि इस समय हमें alkaline diet लेनी चाहिए, इस समय alkaline तो लेनी है, लेकिन इस समय खाने की vibrations भी बहुत अच्छी high होनी चाहिए, अगर हम इसे कोई non-vegetarian अभी भी खा रहा है, तो तीन महीने के लिए vegetarian diet के साथ experiment करते हैं, जैसा अन वैसा मन, जो हम खाना खाते हैं, it's not just nutrients for the body, वो सिरफ शरीर को शक्ती नहीं देता, it is vibration for the mind, we are what we eat, जैसा अन वैसा मन, जैसा पानी वैसी वानी, इस शक्ती को तो पकड़ लेना है इस समय, क्योंकि हमें miracles create करने हैं, तो हर तरफ से हमें सारी शक्तियों को use करन हैं के मन को powerful कैसा रखना है, जैसा अन वैसा मन, जैसा पानी वैसी वानी, which means the vibrations of the food and the vibrations of the water we drink have to be very pure, इस समय शहर के पानी में ही डर है, और जो सबजी, fruit, फल, सब कुछ जो आ रहा है, उसमें भी डर है, खरीदने वाला भी डर रहा है, बेचने वाला भी डर रहा है, और जहा उगरी है, वहाँ भी डर है, so be rest assured, there is vibration of fear everywhere, तो जैसे हम किसी चीज को धोय बिना नहीं खाते हैं, इसी तरह हमें किसी चीज की energy को change करें बिना नहीं खाना है, kitchen में, hospital के kitchen में कर सकें, तो भी बहुत अच्छा, के hospital के kitchen में और घर के भी kitchen में, परमात्मा के याद के गीत बजा परमात्मा के याद के गीत, मतलब spiritual songs, भजन, mantra, आपको जो अच्छा लगे, even अगर ओम शब्द चल रहा है, high energy word, let it keep playing in the kitchen, जो high energy words आपको अच्छे लगे, अपने kitchen में पूरा दिन उसको play करने दीचे, even अगर kitchen में कोई नहीं है, तो भी वो high energy words चलने दीचे, घर का पानी ब बदल जाएगा, प्रशाद, गुर्दवारे में लंगर, ऐसे ही बनता है, कि भगवान की याद के गीत चलते हैं वहां, और एक एक word उस खाने में जाता है, तो वो खाना खाना नहीं रहता, वो प्रशाद और लंगर बन जाता है, और वो मन को सुकून देता है, और शरीर को सेहत देता है, और यही तो हमें चाहिए न अभी, तो kitchen में high energy words need to play, अगर आप अपनी घर में खाना बना रहे हैं, तो खाना बनाते समय बहुत ध्यान प्रखना, कि भगवान को याद करते हुए, वो 10 thoughts repeat करते हुए, खाना बना लीजे, and last is, खाना खाने से पहले, पर मात्मा को याद करके, वो 10 thoughts, आप खाना खाने से पहले फिर से दोरा देचे, just repeat those 10 thoughts before your every meal, before drinking water, अगर हम पानी को पीने से पहले पर मात्मा को याद करते हैं, जो कि हमें बच्पन से सिखाया था, कि खाना खाने से पहले, पानी पीने से पहले बगवान को याद करो, gratitude, we energize everything, everything we consume should be energized, तो वो 10 thoughts, या जो भी ऐसे high energy thoughts आपको create करने हैं, कुछ भी आप चूस कीजिए, कि जो आप चाहते हैं कि हो, आप उसको high energy thoughts बना दीजिए, खाना खाने से पहले पर मात्मा को याद कीजिए, वो thoughts repeat कीजिए, पानी पीने से पहले वो thoughts repeat कीजिए, चाई, दूद, कॉफी पीने से पहले वो thoughts repeat कीजिए, तो जो आपके अंदर जाएगा, उसकी energy को आपने change कर दिया है, और जो अंदर जाएगा, उसकी energy अगर change हो गई है, यहां की energy change हो जाएगी, और अगर यहां की energy change हो जाएगी, destiny change हो जाएगी, संकल्प से भाग्य बनता है, संकल्प से सिद्धी होती ह हर एक इस समय अपना भाग्य बना रहा है जो सब सोच रहे हैं वो मत सोचेगा अलग सोचेगा और अपने जीवन में मिरिकल्स क्रेट करेगा और आपका रोल तो इतना सुंदर है कि अगर आप अपने जीवन में मिरिकल्स क्रेट करते हैं तो आप औरों के जीवन में मिरिकल्स create करने के निमित बन जाते हैं आपका मन जब शान्त और शक्तिशाली रहेगा तो बस आपके रूम में एंटर करने से वो पेशेंट का माइन चेंज हो जाएगा इस समय आप पेशेंट के नजदीक नहीं जा सकते, कोई उसको टच नहीं करता, सब चीज वो पेहने हुई है, तो हीलिंग का तरीका भी तो बदल गया ना, लेकिन वाइब्रेशन्स जो आपकी हैं वो जो आपने पहना हुआ है उससे ब्लॉक नहीं होती, वो शायद आपको देख नहीं सकते, शायद आपकी स्माइल को भी वो देख न सकें, लेकिन आपकी वाइब्रेशन्स वो जो आपने पहना है उससे ब्लॉक नहीं होती है तो वाइब्रेशन्स से हम उनको हील करेंगे, तो ये 10 थोट्स सुबह, हर एक घंटे के बाद, हर खाना खाने की टाइम, कुछ पीने की ठाइम और रात को सोने से पहले स्पिरिच्फफल स्टडी पंदरा मिनिट सुबह उचकर दस मिनिट रात को सोने से पहले और मेडिटेशन पर मातम से एक प्यारा सा रिष्टा अगर ये 10 दिन भी कोई कर ले सिरफ 10 देस ये 10 थोट्स, 10 देस के लिए आप इतनी बार कर लीजिए 10 देस के अंदर आपको अपनी स्टेट उफ माइंड बहुत हाई वाइबरेशन पे मिलेगी बहुत डिफरिंट, यू विल फिल कंप्लिटली डिफरिंट और जब आप फिल अलग करेंगे तो डेस्टिनी चेंज हो जाएगी और एक बात निश्चित कर लीजेगा आपके पास दुआएं बहुत सारी है बहुत दुआएं जमा की हैं आपने अपने कर्मों से बहुत दुआएं हैं शायद सारे डर लें लेकिन आप नहीं डरना क्योंकि आपके साथ कुछ नहीं होगा भगवान की शक्तियां सब की दुआएं और इस समय सब की प्रार्थनाएं वो आपके साथ हैं ये संपूर निश्चे रखे अपने जीवन में भी मिरिकल क्रियेट कीजे और सब के लिए फरिष्टा बन कर उनको सुकुन और सेहत दीजे थैंक यू सो मच ओम शांती हम एक मिनिट साइलेंस में बैठेंगे अभी और हम साइलेंस में एंट करेंगे लेकिन उससे पहले एक मिनिट वो थोट्स को हम फिर से रिपीट करते हैं और जैसे जैसे आप वो थोट्स को सुनेंगे आप उनको मन में कहिएगा repeat it in your mind and उसको फिल भी करना visualize the thought I am a powerful being मैं शक्ति शाले हू situation जो भी हो रहा है मेरे आसपास उसका प्रभाव मुझ पर नहीं पड़ता I am a powerful being मैं शक्ति शाले हू मैं शान थू I am a peaceful being चाहे कोई भी बात आजाए मेरा बात करने का तरीका मेरा व्यवहार peaceful है I am fearless मैं निर्भय हू मेरा शरीर स्वस्थ है और हमेशा रहेगा I am healthy and will always be पर्मात्मा की शक्तियों का कवच मेरे चारो तरफ है God's power and blessings is a circle of protection around me nothing can enter into this circle इसमें कुछ भी घुस नहीं सकता ये मेरा सुरक्षा कवच है पर्मात्मा की शक्तियों का कवच मेरे परिवार के चारो तरफ है मेरा परिवार सुरक्षित है पर्मात्मा की दुआएं और शक्तियों का कवच मेरे हॉस्पिटल के चारो तरफ है Each one is safe, powerful and healthy पर्मात्मा की शक्तियों का कवच मेरी सृष्टी के चारो तरफ है देखिये इसको God's healing energy white light around the planet वो चीज जो आई थी चली गई है finished forever never to come again मैं पर्मात्मा का फरिष्टा हूँ I am God's angel भगवान मुझे यूस करता है सब को सुख और सेहत देने के लिए ये मेरा श्रेष्ट भाग्य है पर्मात्मा का और मेरे भाग्य का शुक्रिया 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 ओमश्ञ्टी झाल